रहुआ है तक जब से देष आजा दूरत तब से चाहिं पॉआ इसके आधार पर तो देश ही बटा हिंदू पॉम्सलमान के नाम पर अब पहले द्लीक्ते हूं मैं प्रश्न करना चाहता हूं, इस देश का बटवारा तो मुसल्मान के नाम पर हुआ, और कॉंग्रेस ने तब से लेकर अब तक मुसल्मान को बोटर समझा, उसे इंसान तो समझा ही नहीं, परंतो जब बोधी जी आ गए तो सब का सास, सब का अभिकास, सब का विश्वास, इस नारे के साथ में हिंदुस्तान भर की जंता पूरव से पस्रम तर्शे दक्षिन, सब जब खिटे हुए जुड़े हैं, तो सभी राजने की दल बिर्विलाने लगे हैं, उन्हें परिशानी हो रही है, लेकिन अब देश का परतिये नागरख कुछ अबादों को शोड़ करके राष्ट की मुकिधारा पर चल पड़ा है, हिंदू सहस्कर्ती और हिंदू धर्म को बदनाम करने के लिए, लोग तरह तरह के हथकंडे अपनाते हैं, लेकिन हिंदू सत्य सनातन वैदिक धर्म है, शिष्ट की आथ से है, इसका दुल्पियोग तो लोग करते चले आए हैं, जिस रावण का भी आपने दहन किया, उसने भी साथू मांतमा को कपड़े पेंड कर देशीता का अरण किया था, अनुसीयका शिद्वंग करने के लिए तो लोग मांतमा कपड़े पेंड करने के गए थे, तो धारमिता का लोग कुछ असलीता परुस करके, उसका मजाक उड़ाने का, उसे बदनाप करने का प्रियास करते रहते हैं, इसकी निंदा होनी चाहिए और सरकार को सन्यान लेके ऐसे लोग कारवई करने चाहिए, मैंने इन वातों को लेके जिलादिकारी महुदे से, कप्तान साब से, अरभी आप बैठोंगे, आपको सामने, इस जियो साब नहीं से रहे होंगे, मैंने चर्चा की है, और इस अंदर में हम लोग करी कारवई करने वाले हैं, आतन की हत्यात तो, जिये साजा दूर तब से करते चले आ रहे हैं, एक समय था कि महां एक तरंगा घंडा फेराने के लाले थे, आज महां हमारा गवंडर है, अभी साब नहीं कह सकता, बहुत साब्सित है, आप लोग ने कानून बनाया है कि जिन लोगों की दवाव में जमीन खरीद लिग गई थी, या किषिने दवाव में जमीन बेच दी थी, आईसे लोगों की जमीन भी छीन करम बापिस उन्हीं लोगों देने वाले हैं, विस्तापित चपनित्री के सेने वाले बोर्दिती भारत के प्रदान मंत्री हैं कभी भी कुछ भी हो सकता है और अगर कोई बड़ा एक्षं देश के प्रदान मंत्री को लेना पड़ेगा लेना पड़ेगा तो यह जाएगा